हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और ADTech में आपका स्वागत करता हूं। आज है tech news number 29। Tech news मतलब इसमें मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी न्यूज़ आती है उसको मैं Hindi में प्रोवाइड करता हूं। Tech news देने वाले बहुत से चैनल हो गए, बट इसमें क्या स्पेशल है? कुछ स्पेशल नहीं है, बस मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी रेगुलर के अपडेट होते हैं उसको मैं Hindi में देता हूँ। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर सब्सक्राइब नहीं करते तो आप कमेंट भी कर सकते हैं कि मैं क्या इम्प्रूव कर सकता हूँ अपने वीडियो में। तो चलिए ठीक है, Tech news की शुरुआत करते हैं। जो पहले न्यूज़ की बात करूँ तो Xiaomi की तरफ से आ रही है कि Xiaomi ने कल के दिन चाइना में एक अपना speaker लॉन्च किया है। ये speaker की खासियत ये है कि ये डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट होकर आपको गाना सुनाता है, यानी इसको डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट करके आप गाना या सॉन्ग्स वगैरह सुन सकते हो। अभी speaker का प्राइस की बात करूँ तो जो चाइना में लॉन्च हुआ है इसको अगर कन्वर्ट किया जाए तो 4000 रुपीज़ इस speaker का प्राइस होना चाहिए। बट चाइना का जो 50 से 60% जो प्रोडक्ट होता है वो इंडिया में तो लॉन्च होता नहीं। अगर लॉन्च होगा तो इसका प्राइस 4000 है, उससे कम ज़्यादा हो सकता है। बात करूँ इस speaker का नाम की तो इसका नाम है मी वाईफाई, ऐसा इसका नाम है। ये speaker में 4 speaker मिलते हैं, साथ ही 2.5 इंच का एक सब वूफर मिल जाता है। साथ ही इसमें जो कॉर्टेक्स A9 का प्रोसेसर दिया गया है, साथ ही इसमें ब्लूटूथ वाईफाई जैसे फीचर्स मिलते हैं जिससे आप इंटरनेट कनेक्ट करके सॉन्ग सुन सकते हो। साथ ही इसमें 8 GB internal storage मिलता है, अगर आप ऑफलाइन सॉन्ग उसमें डाउनलोड करके रखते हो तो वो भी प्ले करके सुन सकते हो। इसमें USB 2.0 मिलता है, साथ ही 3.5 mm जैक मिल जाता है। और इसमें बैटरी वगैरह नहीं मिलती है, इसमें जो पावर कॉर्ड मिलता है जिसको कनेक्ट करके आप सॉन्ग्स वगैरह सुन सकते हो, यानी इसमें बैटरी नहीं दी गई है। और इस speaker का टोटल वेट जो है वो 1.6 किलोग्राम है, मतलब इस थोड़ा सा हैवी speaker है। ये न्यूज़ बताओ तो Xiaomi की तरफ से आ रही है कि Xiaomi ने जो लास्ट मंथ में एक स्मार्टफोन लॉन्च किया था बेजललेस, जो Xiaomi का Mi Mix है, उसका एक वेरिएंट आ सकता है। ऐसी रूमर्स का या न्यूज़ का जो आ रही थी कि Xiaomi का Mi Mix nano करके एक स्मार्टफोन है वो जल्दी चाइना में लॉन्च होगा करके, जो कि पूरा बेजललेस होगा। बट Xiaomi के जो एक वर्कर है उसने ऐसा बता दिया है कि ऐसे कोई स्मार्टफोन पे उनकी कंपनी काम ही नहीं कर रही है, मतलब ये स्मार्टफोन लॉन्च ही नहीं होगा। तो क्या फ़ायदा, वैसे भी इंडिया में Xiaomi का Mi Mix nano का है या Mi Mix का है, वो दोनों में से Mi Mix आने ही नहीं वाला है, तो नैनो की तो दूर की बात है। ये न्यूज़ बताऊँ तो HTC ने जो अपना HTC 10 Pro है उसको कल के दिन इंडिया में लॉन्च कर दिया है। साथ ही उन्होंने उसका प्राइस बताया कि उसका प्राइस 26,500 रुपीज़ होगा, जो कि 15 दिसंबर से इंडिया में मिलेगा।
अगर इसका स्पेसिफिकेशन मैंने लास्ट न्यूज़ में तो बता दिया था, तो भी मैं आपको इसमें स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ कि इसमें 5.5 इंच की फुल HD display दिया गया है, जिसमें 400 का PPI display मिल जाता है। साथ ही इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है। इसमें ऑक्टा कोर मीडियाटेक का हीलियो का P10 processor दिया गया है। साथ ही इसमें 4 GB RAM, 64 GB inbuilt storage और 2 TB तक एक्सपेंडेबल कर सकते हो। इसमें 20 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है जो रेयर कैमरा है। साथ ही इसमें जो फ्रंट कैमरा है वो 13 मेगापिक्सल का दिया है। साथ दोनों कैमरा का एपर्चर f2.2 है। 3000 mAh की बैटरी जो कि फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करती है। बट इसका जो स्पेसिफिकेशन के हिसाब से मैं प्राइस बताऊँ तो बहुत ही ज़्यादा प्राइस लग रहा है। अगर कस्टमर इसमें 2-3 हज़ार रुपया ज़्यादा डाल के वन प्लस का इसका बेटर आप मोबाइल ले सकता है, OnePlus 3T भी ले सकता है जो कि लॉन्च हो जाएगा जल्दी इंडिया में। HTC ने और एक न्यूज़ भी बता दी कि उनका जो HTC 10 evo है उसको भी दिसंबर में लॉन्च करेगी HTC। अरे भाई लॉन्च तो करो, पर तुम्हारा प्राइस तो थोड़ा देख दाख के रखो कि इंडिया में इस स्पेसिफिकेशन के हिसाब से दूसरे कोई स्मार्टफोन कंपटीशन में है क्या नहीं। इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर दे देते हैं और प्राइस इतना हाई 25,000 के अबाव रखते हैं, तो क्या फ़ायदा, कोई स्मार्टफोन बाय करेगा ही नहीं। ये न्यूज़ बताओ तो I-Phone 8 की तरफ से आ रही है, रूमर्स आ रही है या न्यूज़ का है लीक न्यूज़ कि उसमें वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन आने वाला है, यानी वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करेगा जो I-Phone 8 है। और जो वायरलेस चार्जिंग का जो कैपेसिटी यानी जो एरिया है वो 15 फुट तक भी डिस्टेंस में होने पे भी मोबाइल चार्ज होता रहेगा, यानी आप घर में किसी भी कोने में जाओगे तो आपका मोबाइल चार्ज होता रहेगा। इससे पहले जो वायरलेस चार्जिंग की जो भी टेक्नोलॉजी आती थी उसमें एक प्लेट आती थी जिस पर मोबाइल ऐसा रखे तो वो चार्ज होता था, ऐसा टेक्नोलॉजी आती थी। बट मेरे ख्याल से ये जो टेक्नोलॉजी आईफोन लाने वाला है तो ये फर्स्ट टेक्नोलॉजी होगा। बट मैं ये भी न्यूज़ बता देता हूँ कि आईफोन की जो भी 50% रूमर्स होती है वो गलत होती है और 50% रूमर्स ही सही हो पाती है। तो देखते हैं ये टेक्नोलॉजी आती है क्या नहीं। अगली न्यूज़ बता तो वो भी Xiaomi की तरफ से आ रही है। Xiaomi का जो Mi 5C है इसकी लीक इमेज, डिज़ाइन और स्पेसिफिकेशन लीक हुए है ऐसे पता चल रहा है। आपको इमेज तो और डिज़ाइन तो ऊपर आपको इमेज मिल जाएगा, साथ ही स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले बता दूँ कि ये जो स्पॉटेड हुआ है ये वेबो करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे लिस्टेड हुआ है। इसमें जो अगर इमेज को अगर मैं देख के बताऊँ तो इसमें फुल मेटेलिक राउंड एज मिलता है, जिसमें आपको एक होम बटन मिल जाता है जो कि अल्ट्रा फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर उसमें होगा। साथ ही इसमें जो कैमरा मॉडल जो है वो उसके एकदम टॉप पे दिखाई दे रहा है। साथ ही इसमें जो राइट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर्स और जो पावर का की है वो दिखाई दे रहा है। स्पेसिफिकेशन बताओ तो इसमें 5.5 इंच की फुल HD display दिखाई दे रहा है। साथ ही जो डिस्प्ले पे 403 का PPI मिल जाता है। इसमें 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे ऑक्टा कोर मीडियाटेक का प्रोसेसर दिखाई दे रहा है। इसका मतलब इंडिया में तो ये आने नहीं वाला है, क्योंकि मीडियाटेक का जो Xiaomi का पंगा है अभी तक सॉल्व हुआ नहीं। साथ ही इसमें 3 GB RAM हो सकता है। साथ ही इसमें एंड्रॉयड 6.0 और जो MIUI 8 है वो होगा इसमें।
और जो ये फ़ोन है वो चाइना में 12 दिसंबर को लॉन्च हो सकता है, ऐसी भी न्यूज़ आ रही है। तो देखते हैं क्या स्पेसिफिकेशन के साथ आता है Mi5c यानी Mi 5C। अगली न्यूज़ की बात करूँ तो जो OnePlus 3 को लेना चाह रहे थे उसके लिए अच्छी न्यूज़ हो सकती है, क्योंकि जो OnePlus 3T है वो OnePlus ने कंफर्म कर दिया कि 2 दिसंबर को वो इंडिया में लॉन्च कर देंगे। साथ ही 2 दिसंबर को ये स्मार्टफोन लॉन्च होगा। आपको बता दूं कि OnePlus 3T में जो OnePlus 3 है उससे अच्छे खासे स्पेसिफिकेशन ज़्यादा अच्छे बेटर मिलते हैं। इसमें बेहतर जो फ्रंट कैमरा मिलता है, बैटरी भी बड़ी मिलती है और प्रोसेसर भी, और स्नैपड्रैगन का 821 जो कि लेटेस्ट और स्पीड है वो प्रोसेसर दिखाई दिया गया है। तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसमें जो दो वेरिएंट है, इसमें 64 GB variant वाले का प्राइस 30,000 रुपीज़ रखा है और जो 128 GB variant वाला है इसका प्राइस जो है OnePlus ने 32,500 रुपीज़ रखा है। मतलब हो सकता है प्राइस जो यूरोप और अमेरिका में लॉन्च हुआ था उसके प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो देखना बनता है कि इसको किस प्राइस रेंज में OnePlus 3 India में लॉन्च कर सकता है। और लास्ट न्यूज़ आपको बताऊँ तो वो Lenovo की तरफ से आ रही है कि Lenovo 29 नवंबर को अपना एक स्मार्टफोन लॉन्च करेगा जिसका नाम है Lenovo K6 Power। जी हाँ, K6 Power smartphone को वो 29 नवंबर को लॉन्च करेगा, जिसके लिए उसने मीडिया में इनवाइट भेजना शुरू कर दिया है। उन्होंने बताया कि ये दिल्ली में इवेंट रखा गया है जिसमें ये स्मार्टफोन लॉन्च होगा। इसका प्राइस और स्पेसिफिकेशन तो पता है, इसका प्राइस बता दिया जाएगा और उसको लॉन्च कर दिया जाएगा। स्पेसिफिकेशन बता दो, इसमें 5.5 इंच की फुल HD display मिल जाती है, जो मोबाइल है फुल मेटेलिक बॉडी के साथ आता है। साथ ही इसमें ऑक्टा कोर स्नैपड्रैगन का 430 प्रोसेसर मिलता है और जो GPU है एड्रेनो का 505 GPU मिलता है। इसमें दो वेरिएंट में मिलेगा ये स्मार्टफोन, जो कि फर्स्ट वेरिएंट है 2 GB RAM 16 GB inbuilt storage और जो सेकंड वेरिएंट होगा वो 3 GB RAM 32 GB inbuilt storage वाला। और इसका जो बैटरी है वो 4000 mAh की यानी बड़ी बैटरी मिलती है। साथ ही इसको फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी सपोर्ट करता है, यानी मोबाइल की बैटरी फास्ट चार्ज हो सकती है। साथ ही इसमें 13+8 का कैमरा मिलेगा, एंड्रॉयड 6.0 4G LTE जैसी फीचर्स मिलेंगे। तो अच्छा स्पेसिफिकेशन ठीक ठाक तो है, बट इसको किस प्राइस रेंज में Lenovo launch करेगा ये देखना बनता है। अगर बजट यानी कम प्राइस रेंज में अगर इसे लॉन्च करता है तो एक अच्छी बात होगी और अच्छा ऑप्शन हो सकता है ये मोबाइल भी लेने के लिए, क्योंकि इसमें बैटरी तो बड़ी मिलती है और स्पेसिफिकेशन भी एवरेज यानी ठीक ठाक ही मिलती है। तो देखते हैं इसको किस प्राइस रेंज में Lenovo जो है लॉन्च करेगा इंडिया में। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आज का Tech news आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको सब्सक्राइब का बटन नीचे की तरफ मिल जाएगा, सब्सक्राइब बटन पर जाके क्लिक कर लीजिएगा। Thank you friends, आपको ऐसे ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो मैं देता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye friends.